नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का कोहली क्लासेज में। आज हम लोग देखेंगे BPSC का जो टेस्ट सीरीज देख रहे थे उसमें section test में टेस्ट नंबर 11 और 11 और 12 दोनों देखेंगे इसमें। तो section test 11 में है भारतीय अर्थव्यवस्था से क्वेश्चन है। तो चलिए देखते हैं, शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, गरीबी उन्मूलन में अर्थ सहाय के लिए विकल्प के रूप में यूबीआई का क्या तात्पर्य है? तो यूबीआई यूनिवर्सल बेसिक इनकम, तो इसका क्या तात्पर्य हो जाएगा? सार्वभौमिक मूल्य आय, ऑप्शन नंबर फर्स्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर दो, भारत भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई द्वारा <clears throat> बीमल जनाल बीमल जलान पैनल गठित किया गया था। तो बीमल जलान पैनल गठित किया गया था, किस लिए किया गया था? यह किया जाता है नए बैंकों को लाइसेंस देने हेतु आवेदन पत्रों के सूक्ष्म परीक्षण के लिए। ऑप्शन इसका हो जाएगा सेकेंड हो जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री, निम्नलिखित कंपनियों में से किस एक ने ई चौपाल नामक ग्रामीण विपणन तंत्र प्रारंभ किया है? तो ये किसके द्वारा किया गया? ये किया गया है डाबर के द्वारा। ऑप्शन नंबर हो जाएगा इसका नहीं, ये किया गया आईटीसी के द्वारा किया, डाबर नहीं है, ये आईटी आईटीसी के द्वारा किया गया है ई चौपाल। इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा? फर्स्ट हो जाएगा थर्ड का। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? एडोबी सिस्टम ये सही है, ये सॉफ्टवेयर से संबंधित है। सस्कैन ये भी दूरसंचार प्रौद्योगिकी हो जाएगा। इसका जो जेन पैक्ट है ये विद्युत उत्पादन से संबंधित नहीं है, ये कोई ग्लोबल एक फाइनेंशियल या कुछ मार्केटिंग से रिलेटेड वगैरह है। तो ये इसका ऑप्शन जो हो जाएगा इसका थर्ड है, ऑप्शन नंबर सी, इसमें सही सुमेलित नहीं दिया गया है। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या कौन से कथन सही हैं या हैं? राजकोषीय उत्तरदायित्व तथा बजट प्रबंधन अधिनियम F R B M A, ये क्या था, किससे संबंधित था? ये जो संबंधित था किससे? राजकोषीय तथा राजस्व घाटे से संबंधित। और ये 2003 में इसका एक्ट बनता है और 2004 से ये लागू हो जाता है। इसका ऑप्शन हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर छः है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? कॉफ़ी का सबसे बड़ा उत्पादक कर्नाटक, आलू का जो सबसे बड़ा उत्पादक है वो मध्य प्रदेश, कपास का सबसे बड़ा उत्पादक महाराष्ट्र, तो यहाँ महाराष्ट्र नहीं हो जाएगा, यहाँ पे गुजरात होगा।
ऑप्शन नंबर इसका इसका जो थर्ड है यही गलत दिया गया, ऑप्शन सी हो जाएगा अच्छे का। नहीं, आलू का सबसे बड़ा उत्पादक तो महाराष्ट्र तो है, कपास में तो है, इसका जो गलत हो जाएगा, इसका बी है ऑप्शन नंबर बी, ये गलत दिया गया है। आलू का सबसे बड़ा उत्पादक मध्य प्रदेश नहीं है। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्न में से कौन भारत में राष्ट्रीय एवं राज्य स्तर पर निर्धनता के अनुमानों के लिए एक केंद्रक अभिकरण नोडल एजेंसी के रूप में है? तो निम्न में से कौन सा भारत में राष्ट्रीय एवं राज्य स्तर पर निर्धनता के अनुमानों के लिए एक नोडल एजेंसी के रूप में है? तो ये है नीति आयोग। और नीति आयोग का स्थापना कब होता है? 2015 में होता है। किसके जगह पर? योजना आयोग के स्थान पर। B S E Sensex, B S E Sensex share बाजार में उतार चढ़ाव मापने का एक सूचकांक है। इस सूचकांक में जितनी कंपनियों को सम्मिलित किया जाता है तो उसकी संख्या टोटल बी एस ई में, बी एस ई में टोटल कितना कंपनियां हैं? आ, तो इसमें कितना है? तीस है। भारतीय रिजर्व बैंक ने सूक्ष्म वित्तीय के अध्ययन तथा उस पर सुझावों हेतु एक समिति का गठन किया था। तो इसके अध्यक्ष थे, तो इसके अध्यक्ष कौन थे? वाई एच मालेगाम। ये कब? 2011 में किया जाता है इसका गठन। निम्नलिखित में से कौन भारत के शेयर बाजार के कार्य को नियंत्रित करता है? तो शेयर बाजार को कौन नियंत्रित करता है? ये सेबी के द्वारा किया जाता है। और सेबी का स्थापना कब होता है? 12 अप्रैल 1988 में, 1988 में सेबी का स्थापना हुआ है। Non fungible tokens N F Ts के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो इसका जो हो जाएगा, इसका फर्स्ट और सेकंड इसका सही है। वे भौतिक परिसंपत्तियों के अंकीय निरूपण डिजिटल रिप्रेजेंटेशन को सुकर बनते हैं। वे अन्य क्रिप्टोग्राफिक टोकन्स है जो किसी ब्लॉकचेन में विद्यमान है। तो ऑप्शन इसका जो हो जाएगा इसके अनुसार फर्स्ट हो जाएगा, इसका जो पहला और दूसरा कथन दोनों सही है। वह दर जिस पर बैंक भारतीय रिजर्व बैंक को उधार देता है तो उसे क्या कहते हैं? जब बैंक, कोई बैंक भारतीय रिजर्व बैंक को उधार देता है तो उसे कहा जाता है रिवर्स रेपो दर। और रेपो रेट क्या होता है? जो बैंक रिजर्व बैंक को रिजर्व बैंक देता है बैंक को, और यहाँ पे जो रिवर्स रेपो रेट है वो हमेशा रेपो रेट से कम ही हो रहेगा। तो ऑप्शन उसका हो जाएगा सी हो गया।
निम्न में से कौन मुद्रा स्फीति से सर्वाधिक लाभ पाता है? तो निम्न में से कौन सा मुद्रा इन्फ्लेशन से सर्वाधिक लाभ पाता है? तो ये जो ऋणी होता है, लेनदार, उसको सबसे ज़्यादा फायदा होता है। थर्टीन को हो जाएगा टू। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, निम्नलिखित में से कौन सा एक भारत के पण्य पदार्थ को, पण्य मतलब क्या होगा, कमोडिटी पदार्थ का आयात के मूल्य के आधार पर सही अवरोही अनुक्रम है? तो ये कौन सा हो जाएगा? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड हो जाएगा, पूंजीगत माल, इलेक्ट्रॉनिक सामान, फिर खाद्य उत्पाद, उसके बाद है रसायन। तो ऑप्शन नंबर थर्ड है अवरोही मतलब घटते क्रम में। वर्ष 2019 में भारत सरकार ने बीमा क्षेत्र में एफडीआई की सीमा में परिवर्तन प्रस्तावित किया है, तो इसका प्रस्ताव है, तो इसमें क्या प्रस्ताव है? एफडीआई की सीमा उनचास से बढ़ाकर चौहत्तर परसेंट कर दिया गया। किसमें? बीमा के क्षेत्र में, एलआईसी हो गया जैसे। एक फरवरी 2023 को केंद्रीय बजट 2023-24 को प्रस्तुत किया गया। इसमें भारतीय रेलवे के लिए कितनी राशि का बजटीय प्रावधान किया गया? तो कितना क्या? दो दशमलव चार एक लाख करोड़। भारत में सरकारी कर्मचारियों के महंगाई भत्ते के निर्धारण का आधार है। तो जो महंगाई भत्ते किस, किस पे निर्धारित किया जाता है? ये किया जाता है और उपभोक्ता मूल्य सूचकांक पे। सहभागिता नोट्स, पार्टिसिपेटरी नोट्स का संबंध निम्नलिखित में से किस एक से है? हाँ, तो यह है विदेशी संस्थागत निवेशक से। ऑप्शन नंबर फर्स्ट हो जाएगा इसका। संसार का सर्वाधिक चाय निर्यातक देश, तो संसार का सब सर्वाधिक चाय निर्यातक देश कौन सा है? तो ये केन्या है। तो उन्नीस का हो जाएगा सी। भारत में नीचे दिए गए खाद्यान्नों का उनके उत्पादन मिलियन टन में है का सही ह्रासमान क्रम कौन सा है? तो ऑप्शन नंबर इसका हो जाएगा फर्स्ट, चावल, गेहूं, मोटे अनाज और दालें। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, निम्नलिखित में से कौन सा सूचकांक भारत में मुद्रास्फीति की दर को मापने के लिए भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा अब प्रयोग में लाया जाता है? तो ये लाया जाता है उपभोक्ता मूल्य सूचकांक। भारत की द्वितीय पंचवर्षीय योजना, भारत की द्वितीय पंचवर्षीय योजना कब आता है? उन्नीस सौ छप्पन से छियासठ के इकसठ के बीच।
द्वारा विकसित एक आर्थिक मॉडल पर आधारित थी। और जो दूसरा था पंचवर्षीय योजना, ये किस पे आधारित था? ये आधारित था पीसी महालनोबिस पे आधारित था। भारत में पहली बार मूल्य संबंधित कर लागू हुआ, तो कब लागू होता है? ये लागू होता है 2005 में। मूल्य संबंधित कर, वैट, वैल्यू एडेड टैक्स। राष्ट्रीय हॉर्टिकल्चर बागवानी मिशन किस पंचवर्षीय योजना में आरंभ किया गया था? तो ये जो आरंभ किया गया था ये किया गया था दसवीं पंचवर्षीय योजना में। और दस दसवीं पंचवर्षीय योजना का समय कब है? 2002 से 2007 के बीच, 2002 से 7। क्वेश्चन नंबर 25, भारत में सर्वप्रथम किस राज्य में मूल्यवर्ध मूल्यवर्धित कर लागू हुआ? तो ये कहाँ हुआ था? ये हुआ था हरियाणा में। बैंकों के लिए वित्तीय वर्ष अप्रैल मार्च है। जो बैंक का जो वित्तीय वर्ष है वो अप्रैल मार्च है, किंतु आरबीआई का वित्तीय वर्ष जो फाइनेंशियल ईयर है कौन सा है? ये है अप्रैल से मार्च। निम्नलिखित में कौन से भारत सरकार के सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रम हैं? Balmer Lawrie and company limited, dredging corporation of India, educational consults of India limited. तो इनमें से जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये सभी हो जाएगा, सभी सार्वजनिक क्षेत्र का उपक्रम है। सूची को सूची दो से मिलाना है, फिर दिया गया कौन सा कार्यक्रम है, कब शुरू करने का कौन सा वर्ष यहाँ पे दिया गया है। तो इसका जो हो जाएगा 28 का, इसका ऑप्शन नंबर सी है। तो इसके अनुसार क्या हो जाएगा? ए का हो जाएगा तीसरा, स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना का कब हुआ था ये लागू शुरू किया गया था 1999 में। स्वर्ण जयंती शहरी रोजगार योजना उन्नीस सौ संतानवे में, जवाहर रोजगार योजना उन्नीस सौ नवासी में, राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन 2005 में। ऑप्शन नंबर हो जाएगा इसका सी। भारत में किस प्रकार की कर प्रणाली पाई जाती है? तो ये प्रतिगामी कर है। निम्नलिखित में से भारत की राष्ट्रीय आय का सबसे मुख्य स्रोत कौन सा है? सेवा क्षेत्र। ऑप्शन नंबर हो जाएगा इसका फर्स्ट थर्टी का।
मानव विकास की अवधारणा निम्नलिखित में से किसके द्वारा दी गई है? तो ये दिया गया था महबूब उल हक के द्वारा, उन्नीस सौ ये कब दिया गया था एग्जैक्ट डेट तो पता नहीं इसका भी। तो थर्टी वन का जो हो जाएगा ये ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। भारत ने डॉलर पाँच ट्रिलियन अर्थव्यवस्था का लक्ष्य कब तक प्राप्त कर लेने का रखा है लक्ष्य? फाइव ट्रिलियन डॉलर, तो ये रखा गया है लक्ष्य बस दो हज़ार चौबीस पच्चीस तक। निम्नलिखित में से कौन से समायोजित सकल आय राजस्व एडजस्ट ग्रॉस रेवेन्यू जिसे एजीआर की परिभाषा के अंतर्गत आते हैं? तो कौन सा आएगा? ब्याज आय, लाभांश जिसे डिविडेंड और फॉरेक्स गेन। तो ऑप्शन इसका जो हो जाएगा सी हो जाएगा, ये तीनों आ जाएगा एजीआर के अंतर्गत। वह दर जिस पर उपभोक्ता एक वस्तु को दूसरी वस्तु से संतुष्टि का स्तर बदल बदले बिना प्रतिस्थापन के लिए तैयार है, क्या कहलाता है? आ, तो ये क्या कहलाता है? ये कहलाता है समसीमांत उपयोगिता। द प्रॉब्लम ऑफ रूपी किसका शोध प्रबंध है? द प्रॉब्लम ऑफ रूपी तो ये है बी आर अंबेडकर का एक शोध इस पर किया गया था, रिसर्च करके इसमें और रुपीज़ की प्रॉब्लम के बारे में बताया गया। तो ऑप्शन इसका हो जाएगा फर्स्ट हो जाएगा थर्टी फाइव का। संयुक्त राष्ट्र मुद्रा और वित्तीय सम्मेलन जिसमें I B R D, G A double T और I am F की स्थापना के लिए समझौते पर हस्ताक्षर हुए थे, समानता क्या कहलाते हैं? तो उसे क्या कहते थे? ब्रेटन वुड्स सम्मेलन। और गेट को क्या कहा जाता है? अब गेट जो हो गया है W T O, world trade organisation को ही गेट पहले कहा जाता था। पैन के प्रारंभ में पांच अंग्रेजी के अक्षर होते हैं, जैसे ए एफ जेड पी के, फिर है दूसरा सेवन वन नाइन जीरो के। इसमें पी दर्शाता है, तो पी क्या दर्शाता है? हाँ, तो ये दर्शाता है व्यक्तिगत। न्यू डेवलपमेंट बैंक ब्रिक्स के बारे में, जिसे पहले आ, जिसे पहले डेवलपमेंट बैंक कहा जाता था, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो इसमें कौन सा कथन सही हो जाएगा? इसका पहला दिया गया बैंक का मुख्यालय मॉस्को रूस में स्थित है। दूसरा, के बी कामत बैंक के प्रथम अध्यक्ष हैं। हाँ, तो कौन सा सही हो जाएगा? तो इसका जो ऑप्शन नंबर है केवल दो इसका सही हो जाएगा, ये मॉस्को में नहीं है।
लघु और सीमांत किसानों को पेंशन के उद्देश्य से प्रधानमंत्री किसान मानधन योजना कब प्रारंभ की गई थी? तो ये कब प्रारंभ किया गया है? प्रधानमंत्री किसान मानधन योजना ये किया गया था 12 सितंबर 2019 को। यूरोपीय संघ का मुख्यालय अवस्थित है, तो यूरोपीय संघ का जो मुख्यालय अवस्थित है ये अवस्थित है ब्रुसेल्स में। और यूरोपीय संघ में टोटल कितने सदस्य हैं? तो 27 सदस्य कंट्री है। निम्नलिखित में से कौन सी स्कीम ग्रामीण विकास के लिए नहीं है? तो इसमें जो ग्रामीण विकास के लिए नहीं है वो क्राई नहीं है। तो क्राई एक एनजीओ है इंडिया का जो चिल्ड्रेन के राइट्स से रिलेटेड है। स्वतंत्र भारत की अर्थव्यवस्था के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सी घटना सर्वप्रथम घटित हुई? बीमा कंपनियों का राष्ट्रीयकरण कब होता है? उन्नीस सौ तिहत्तर में। भारतीय स्टेट बैंक का राष्ट्रीयकरण 1955 में। पहली पंचवर्षीय योजना लागू करना, तो पहली पंचवर्षीय उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन। तो इसमें से क्या हो जाएगा, जो सबसे पहले घटना इसमें घटित होता है यही ऑप्शन नंबर सी ही हो जाएगा। राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण पाँच के द्वारा प्रस्तुत आंकड़ों के संबंध में कौन सा कथन सही है? तो कौन सा सही हो जाएगा? तो इसमें जो दिया गया है ऑप्शन सभी हो जाएगा। वर्ष 2019 से इक्कीस में देश में 1000 पुरुषों पर एक, एक हज़ार बीस महिलाएं पाई गई। अखिल भारतीय स्तर पर बच्चों में स्टंटिंग अड़तीस प्रतिशत से घटकर छत्तीस पाया गया और अखिल भारतीय स्तर पर 12 से 23 माह के बच्चों के पूर्ण टीकाकरण में बासठ परसेंट से छिहत्तर परसेंट तक सुधार हुआ है। तो इसमें से उपयुक्त में से सभी हो जाएगा, एक से अधिक। निम्नलिखित में से कौन सा देश डब्ल्यू टी ओ का सदस्य नहीं है? तो डब्ल्यू टी ओ का जो सदस्य वो कौन सा नहीं है? तो ईरान नहीं है। और डब्ल्यू टी ओ का स्थापना कब होता है? उन्नीस सौ पंचानवे में। इसमें लगभग 160 देश है। बारहवीं पंचवर्षीय योजना के संदर्भ में कौन सा बिंदु सही नहीं है? तो इसमें जो सही नहीं है पूछा गया, इसका ऑप्शन नंबर जो तीसरा है इसी में यही सही नहीं है, बाकी इसका दोनों सही है। आठ प्रतिशत वास्तविक सकल घरेलू उत्पाद विकास दर रखने का लक्ष्य था, चार प्रतिशत कृषि विकास दर, तो इसका दोनों सही है।
भारत में स्वसंपोषित विकास का उद्देश्य सर्वप्रथम अपनाया गया था। तो कब अपनाया गया था? ये अपनाया गया था चौथी पंचवर्षीय योजना में अपनाया गया था उन्नीस सौ उनहत्तर से चौहत्तर के बीच। भारत अधिकतम विदेशी मुद्रा किसके निर्यात से कमाता है? तो भारत अधिकतम जो विदेशी मुद्रा कमाता है वो कपड़ा के उत्पाद निर्यात से कमाता है। किस पंचवर्षीय योजना में कृषि ने ऋणात्मक विकास प्रस्तुत प्रदर्शित किया था? ये कब किया था? ये किया गया था तीसरी पंचवर्षीय योजना में, जो उन्नीस सौ इकसठ से छियासठ के बीच में। इसमें भारत क्या होता है, चीन चीन के साथ भी युद्ध हो जाता है, फिर पाकिस्तान के भी साथ होता है, तो इसमें निगेटिव विकास दर रहा था काफ़ी। भारत में पांचवी इसमें तो चीन के साथ होता है उन्नीस सौ बासठ में, और साथ में क्या होता है उसमें सुखाड़ भी पड़ता है, इस वजह से और निगेटिव हो जाता है। भारत में पांच पंचवर्षीय योजना के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, प्रथम पंचवर्षीय योजना की शुरुआत उन्नीस सौ इक्यावन में हुई थी। द्वितीय पंचवर्षीय योजना ने भारी उद्योगों की स्थापना पर बल दिया था, सही बात है। और तृतीय पंचवर्षीय योजना ने औद्योगिकरण की रणनीति के रूप में आयात प्रतिस्थापन की अवधारणा को प्रारंभ किया था। तो इसमें से सभी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर हो जाएगा इसका बी हो जाएगा, पहला, दूसरा एवं तीसरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक मिनट, लास्ट क्वेश्चन क्या था, सही है। हवाला संव्यवहार सम संव्यवहार उन भुगतानों से संबंधित है। हवाला, जो हवाला का पैसा वो होता है ना, तो ये किससे संबंधित है? ये संबंधित है सरकारी माध्यम से गुजरे बिना विदेशी मुद्रा के बदले रुपये में और रुपये के बदले विदेशी मुद्रा में किए जाते हैं, तो, तो भुगतान इससे संबंधित है। तो इसका पचास का हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे practice set नंबर ट्वेल्व, देखते हैं इसमें कौन सा टॉपिक कवर किया गया है। section test नंबर ट्वेल्व है बिहार का इतिहास से। चलिए फटाफट इसे देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, किस शासक द्वारा सर्वप्रथम पाटलिपुत्र का राजधानी के रूप में चयन किया गया था? तो ये किसके द्वारा किया जाता है? ये जो सबसे पहले जो किया जाता है ये उदयन के द्वारा किया जाता है। और उदयन हर्यक वंश का संस्थापक संस्थापक नहीं, एक शासक था। हर्यक वंश का संस्थापक तो बिंबिसार था।
शेरशाह के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? पहला, शेरशाह का उत्तराधिकारी उसका पुत्र इस्लामा शाह था। शेरशाह ने बारह सौ पंद्रह सौ बयालीस, बारह सौ नहीं, पंद्रह सौ बयालीस ईस्वी में पुनः बिहार की राजधानी पटना को घोषित किया। तीसरा, प्रसिद्ध कवि मलिक मोहम्मद जायसी शेरशाह के समकालीन थे। तो उपयुक्त में से इसमें कौन सा कथन सही दिया गया है? तो इसमें जो सही है इसमें पहला और तीसरा सही है, तो ऑप्शन हो जाएगा इसका बी, दूसरा का हो जाएगा बी। तमाड़ विद्रोह किस जनजाति ने किया था? जो तमाड़ विद्रोह है ये किया गया था उरांव के द्वारा, ये छोटा नागपुर का था और ये जमींदारों के विरुद्ध जो शोषण हो रहा था उसके विरुद्ध ये लड़ा गया था और इसका जो नेतृत्व कर रहा था वो भोलानाथ सिंह के द्वारा किया गया। और कब होता है तमाड़ विद्रोह? सत्रह सौ बेरासी में। मगध की प्रारंभिक राजधानी कौन सी थी? तो मगध की जो प्रारंभिक राजधानी थी वह राजगीर या गिरिव्रज। और मगध का जो सबसे पहले जो चर्चा किया गया है सबसे पहले वो अथर्ववेद में किया गया है मगध शब्द का उपयोग। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव, सम्राट आलम शाह द्वितीय ने ईस्ट इंडिया कंपनी को बिहार, बंगाल तथा उड़ीसा की दीवानी कब प्रदान की थी? तो ये प्रदान किया गया था 12 अगस्त सत्रह सौ पैंसठ में इलाहाबाद के संधि के तहत। मध्यकाल में बिहार शरीफ नगर महत्वपूर्ण रहा था। तो मध्यकाल में बिहार शरीफ नगर महत्वपूर्ण रहा व्यापार के केंद्र के रूप में, विद्या केंद्र के रूप में, प्रशासनिक केंद्र के रूप में या धार्मिक केंद्र के रूप में। तो इसमें से कौन सा कथन सही दिया गया इसमें? तो इसका जो सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी, दूसरा, तीसरा और चौथा, अर्थात विद्या केंद्र के रूप में और प्रशासनिक केंद्र के रूप में तथा धार्मिक केंद्र के रूप में ये महत्वपूर्ण रहा था। कब? मध्यकालीन काल में। चंपारण में गांधी जी को आमंत्रित किसने किया था? तो राजकुमार शुक्ल ने आमंत्रित किया था। सेवन का ऑप्शन नंबर बी। पटना में स्थापित डेनिस फैक्ट्री पर किसने अपना आधिपत्य स्थापित किया था? तो ये किसने किया था? ये किया था अंग्रेजों ने। डेनिस को हटाकर खुद वो उसको करने लगा हैंडल। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन, निम्नलिखित में से मगध का कौन सा राज, हाँ, मगध का कौन सा राजा सिकंदर के समकालीन था? तो ये घनानंद था। और मगध उस समय क्या होता है, वो अटैक करने आता लेकिन आता नहीं मगध, वो वहाँ से पोरस के साथ ही लड़ाई करके वापस चला जाता है। और जो सिकंदर है लगभग उन्नीस माह तक भारत में रहता है और इसका मृत्यु हो जाता है कब? तीन सौ तेईस बीसी में हो जाता है सिकंदर का।
निम्नलिखित में से किस मेले में कृषि वैज्ञानिकों द्वारा विकसित किस्मों की प्रदर्शनी लगाई जाती है? तो कौन सा मेला में? तो ये लगाया जाता है सबौर के, हाँ, सबौर मेला में। बिहार का अंतिम बिहार का अंतिम अफगान सुल्तान कौन था? तो बिहार का जो अंतिम अफगान सुल्तान था वह था कौन? Daud Khan Karrani. Option number first C हो जाएगा। गांधी जी ने भारत में पहली बार सत्याग्रह आंदोलन बिहार में कहाँ प्रारंभ किया था? तो ये कहाँ किया गया था? चंपारण में, चंपारण सत्याग्रह 1917। संताल विद्रोह कब हुआ था? तो संताल विद्रोह होता कब? उन्नीस सौ पचपन, अठारह सौ पचपन छप्पन में सिंधु एवं कान्हू के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी नंबर, फ्रांसीसियों द्वारा पटना में माल गोदाम स्थापित करने का एकमात्र उद्देश्य था। तो क्या एकमात्र उद्देश्य था? वह था सोरा प्राप्त करना। बिहार उस समय सोरा का प्रमुख केंद्र रहा था हाँ व्यापार में। सौराठ में शादी विवाह से संबंधित मेला किस माह में आयोजित किया जाता है? तो ये किया जाता है ज्येष्ठ आषाढ़ में। Option number first. Kunwar Singh जमींदार थे, तो कुंवर सिंह जमींदार कहाँ के थे? तो ये जगदीशपुर के थे, Bapu Kunwar Singh. Next question number seventeen, Bihar में सर्वप्रथम किस विदेशी कंपनी का आगमन हुआ था? तो पुर्तगाली का हुआ था। सेवनटीन का हो जाएगा फर्स्ट। क्वेश्चन नंबर एटीन, बिहार पर बख्तियार खिलजी के हमले का पहला विवरण प्राप्त हुआ है। तो बख्तियार खिलजी का जो आक्रमण होता है बिहार पे, तो इसकी जानकारी कहाँ मिलता है? जो फर्स्ट ये मिलता है ताज उल मासिर से। ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका सी हो जाएगा। और बख्तियार खिलजी ही ने बिहार पे क्या होता है, इस्लाम या तुर्क वंश वंश का स्थापना करता है शासन का ग्यारह सौ अंठानवे में। कब करता है? वन वन नाइन एट में बिहार में तुर्क सत्ता। पटना पुस्तक मेला का आयोजन कब से किया जाता है? तो पटना पुस्तक मेला का जो आयोजन किया जाता है ये किया जाता है वर्ष उन्नीस सौ पचासी से। महावीर स्वामी का जन्म कहाँ हुआ था? महावीर स्वामी का जन्म होता है कुंडलग्राम वैशाली में। कर्नाट वंश का संस्थापक कौन था? तो कर्नाट वंश का जो संस्थापक था वो था नाइन देव।
शांत रक्षित जो पाल वंश के शासनकाल में नालंदा विश्वविद्यालय के आचार्य थे, ने किस स्थान पर बौद्ध धर्म का प्रचार किया था? तो कहाँ किया था? ये किया था तिब्बत में। निम्न में से किस चित्र शैली में तेज रंग का प्रयोग नहीं किया जाता है? तो किसमें नहीं किया जाता तेज रंग का प्रयोग? तो ये पटना कलम शैली में नहीं किया जाता है। जानकी नव नवमी का मेला किस स्थान पर आयोजित किया जाता है? तो जानकी नवमी का मेला ये आयोजित किया जाता है सीतामढ़ी में। उदंतपुरी शिक्षा केंद्र निम्न में से किस राज्य से किस राज्य में अवस्थित है? तो ये बिहार में अवस्थित है। नालंदा विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन थे? तो नालंदा विश्वविद्यालय के जो संस्थापक थे कुमार गुप्त। निम्नलिखित में से कौन सी चित्रकला शैली में संथाल समाज की लोक कथाओं, मिथकों, धार्मिक विश्वासों और नैतिक शिक्षा का विशेष प्रस्तुतिकरण होता है? तो किसमें होता है? ये होता है जादो जादो पटिया शैली में। तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा इसका बी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए। तो महावीर, आर्यभट्ट, महात्मा बुद्ध और बुद्ध घोष। तो इसका जो हो जाएगा महावीर हो जाएगा, कुंड कुंडलग्राम हो जाएगा, फिर है महात्मा बुद्ध बोध गया, संविधान किसे कुंडलग्राम, महात्मा बुद्ध बोध गया, उनको ज्ञान प्राप्ति होता है। और कपिल वस्तु ने कपिल वस्तु भी संबंधित है ना, तो इस देखा जाए तो इसमें क्या दिया गया है ऑप्शन के अनुसार देखते हैं तो 28 का जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, अर्थात पहला महावीर हो जाएगा कुंडलवन, सही है, कुंडलग्राम। बी का हो जाएगा फोर आर्यभट्ट पाटलिपुत्र कुसुमपुर, और महात्मा बुद्ध कपिल वस्तु, और बुद्ध घोष का हो जाएगा बोध गया। तो इसका यही सही सुमेलित दिया गया है। चलिए लग रहा है हाँ ये सबका जन्म से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, कोहबर भित्ति चित्र में तोते का चित्रण क्यों किया जाता है? तो कोहबर भित्ति चित्र में जो तोते का चित्रण क्यों किया जाता है? ये किया जाता है ज्ञान प्राप्ति के लिए। ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी, ट्वेंटी नाइन का ऑप्शन सी। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। जट जटिन दंपत्य जीवन पर आधारित लोक नाट्य है। सामा चकवा नाट्य का आयोजन कार्तिक शुक्ल पक्ष की सप्तमी से पूर्णिमा तक किया जाता है। तो इसमें से कौन हो जाएगा ऑप्शन नंबर? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन दोनों इसका सही दिया गया है।
निम्न में से किसने बिहार में पहली कांग्रेस मंत्रिसभा का नेतृत्व किया था? तो ये किया गया था श्री कृष्ण सिंह के द्वारा। सासाराम स्थित शेरशाह का मकबरा किस शैली का सर्वश्रेष्ठ नमूना है? तो ये जो सर्वश्रेष्ठ नमूना है किस शैली का? ये है अफगान शैली का सर्वश्रेष्ठ कह सकते हैं। गौथिक शैली है, तुगलक शैली है, हाँ, इसमें तो सर्वश्रेष्ठ शैली की बात बात किया गया है तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट हो जाएगा, अफगान शैली का सर्वश्रेष्ठ नमूना है सासाराम का जो शेरशाह का मकबरा है। बिहार में धान रोपते समय कौन सा गीत गाया जाता है? बिहार में धान को रोपते समय जो गीत गाया जाता है वो चोन चोंचर गीत गाया जाता है। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। चिरान सारण जिले में स्थित है, सही दिया गया है। जरासंध का अखाड़ा राजगीर में स्थित है और बिरला मन, मंदिर पटना में अवस्थित है। तो ऑप्शन इसका इसमें सही हो जाएगा तीनों। देखते हैं कौन सा ऑप्शन दिया गया। हम्म, तो ऑप्शन नंबर इसका फर्स्ट हो जाएगा। पटना में पत्थर पत्थर की मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? तो ये परवेज के द्वारा करवाया जाता है। निम्न युग्मों में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? देव मंदिर औरंगाबाद, कमल सरोवर जमुई नहीं होगा, ये सुल्तानपुर में है तो यही गलत है। अजगैबीनाथ ये भागलपुर सही दिया गया दोनों, तो इसका जो बी है ऑप्शन नंबर बी वही गलत दिया गया है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, बिहार की पेंटिंग विधि कौन सी है? तो बिहार की जो पेंटिंग विधि है वो मधुबनी है। विश्व का सबसे ऊंचा कहा जाने वाला विश्व शांति स्तूप बिहार में कहाँ है? तो ये कहाँ है? ये राजगीर में हो जाए, हो जाए बुद्ध का है, हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। सत्रहवीं शताब्दी में भोजपुरी भाषा का विकास किसने किया था? धरतीदास एवं दरियादास के द्वारा। निम्न में से कौन बिहार की मैथिली भाषा के प्रमुख नाटककार हैं? तो जो प्रमुख नाटककार हैं कौन हैं? तो ये हैं गौरीकांत चौधरी, केवल फर्स्ट हो जाएगा। बिहार के प्राचीन काल को कितने भागों में विभाजित किया गया है? तो तीन भागों में। सोनेट सोनेट अंग्रेजी कविता शैली है का प्रयोग डॉक्टर अजमुद्दीन ने सर्वप्रथम किस भाषा में किया? तो ये उर्दू भाषा में किए थे। बिहार में होली के पर्व पर ग्रामीणों द्वारा कौन सा नृत्य किया जाता है? तो ये जोगीरा किया जाता है बिहार में होली के समय में। नव नालंदा महाविहार, नव नालंदा महाविहार किस लिए प्रसिद्ध है? संग्रहालय के लिए, म्यूजियम के लिए।
पटना में किस गुरु आ, किस सिख गुरु का जन्म हुआ है? पटना में जो है आ, जो सिख गुरु, सिख के जो दसवें गुरु हैं, गुरु गोविंद सिंह का जन्म हुआ। कब हुआ? 22 दिसंबर 1666 को पटना सिटी में। बिहार की पहली प्रेस खड़ग विलास प्रेस ने किस लिपि में पुस्तक छापी थी? तो ये छापा था किस लिपि में? कैथी लिपि में छापा था। और जो ये पहली प्रेस, पहली प्रेस खड़ग विलास है, ये किसके द्वारा किया जाता है शुरू? ये किया जाता है रामदीन सिंह के द्वारा, जो उत्तर प्रदेश के होते हैं और पटना में करते हैं। कब करते हैं ये? 1880 में। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, फोर्टी सेवन, प्राचीन काल के प्रमुख व्यक्तित्व को कालक्रम के अनुसार आरोही क्रम में लिखिए। तो कालक्रम के अनुसार जो सबसे पहले बुद्ध घोष हो जाएगा, चाणक्य हो जाएगा, फिर महात्मा बुद्ध, फिर स्वामी महावीर स्वामी। तो आरोही हो गया बढ़ते, अर्थात बढ़ते क्रम में। ऑप्शन नंबर इसका हो जाएगा फर्स्ट। निम्न में से किस लोकनाट्य में प्रमुख पात्र के रूप में भाई बहन होते हैं? तो किसमें होते हैं? ये होते हैं सामा चकवा में। बिहार को दिल्ली सल्तनत में शामिल करने वाला प्रथम सुल्तान कौन था? तो बिहार को दिल्ली सल्तनत में शामिल करने वाला जो प्रथम सुल्तान था उसका क्या नाम था? मलिक अलाउद्दीन जानी। निम्न में से बिहार राज्य में फ्रांसीसियों ने 1734 ईस्वी में किसकी स्थापना की थी? तो माल गोदाम की स्थापना करता है। चलिए हमारा सेट नंबर जो है कंप्लीट होता है। आ, section test कौन कौन सा? section test number 11 और 12 देख लिए। और नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे हम लोग इससे आगे आ, section test नंबर 13 एवं 14 को। ठीक है, हम मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, और हम लोग फिर शुरू करेंगे एक हिस्ट्री का भी, वन लाइनर फॉर्म में ही रहेगा। देखते हैं अगर डिजिटल बोर्ड पर मौका मिलेगा तो उस पर करेंगे, नहीं तो हम लोग इस पर ही देख सकते हैं। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। चलिए धन्यवाद।